राधे कृष्णा फ्रेंड्स, मेरे इस चैनल divine drishti में <clears throat> आप सभी का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। और आप सब कैसे हैं? आप में से बहुतों ने अभी तक मुझे सब्सक्राइब नहीं किया। मुझे सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, बेल का आइकन दबा दीजिए जिससे कि मेरा जब भी नेक्स्ट वीडियो आए तो आप सबको पता लग जाए। फ्रेंड्स, मैं आज आपके सामने एक ऐसी स्टोरी, एक ऐसी कहानी लेकर आई हूँ। ऐसा भी होता है और इससे हमें क्या शिक्षा मिलती है वो भी मैं आप सबको बताना चाहूँगी। हमें कभी भी किसी से भी इन्फैचुएटेड नहीं होना चाहिए। मीन्स देखते ही जो हमारा आकर्षण हो जाता है वो हमें एकदम से नहीं होना चाहिए। हमें समझदारी से काम लेना चाहिए। हमें नहीं पता लगता है किस बंदे के दिमाग में क्या चल रहा है और वो हमें क्या रिज़ल्ट उसका मिलेगा। तो फ्रेंड्स, इसके लिए मैं आपको एक कहानी सुनाना चाहती हूँ। बहुत दूर नॉर्थ में नॉर्थ में पहाड़ों पर, मैं जगह का नाम नहीं लेना चाहूँगी। <laughs> तो वो पहाड़ों पर एक जगह पर एक doctor थे, वो अपनी प्रैक्टिस करते थे। उस दिन भी क्या हुआ, doctor साहब बैठे हुए थे, doctor शाह doctor शाह बैठे हुए थे और पेशेंट्स को चेक कर रहे थे। और because he was a very famous doctor, so he had a very long line of the doctors. खूब पेशेंट्स आते थे उनके पास में, खूब लंबी लाइन लगी होती थी। एक दिन वो चेक कर रहे थे, तो चेक करते के बीच में एक लेडी आई, कैब से उतरी। You know, she was well dressed up, she was looking very beautiful, she was looking very smart. वो आई और लाइन में बैठ गई। अब doctor साहब थोड़ा सा चंचल प्रवृत्ति के आदमी थे, सुंदरता के प्रेमी थे, तो उन्होंने देखा कि वो लेडी आई हैं, सुंदर है, बैठी है, तो अपनी सीट से उठकर सारी लाइन को तोड़ते हुए उसके पास पहुंच गए। बोले, क्या हुआ आपको, कैसे आई हैं आप? उसको तो उस लेडी ने कहा कि मुझे कुछ नहीं हुआ, मेरे हस्बैंड को हुआ है। बोले, अच्छा क्या हुआ, हार्ट अटैक आ गया या कोई और प्रॉब्लम हो गई या कैंसर हो गया, क्या हो गया? बोले, नहीं, उनको ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस उनको एक ही प्रॉब्लम है और वो है बात बात में मुझसे कहते हैं मेरा हिसाब कर दो, मेरा हिसाब कर दो। तो doctor साहब ने कहा, अच्छा दिखाइए आपके, बुलाइए आपके हस्बैंड को, मैं चेकअप करता हूँ। बोली, doctor साहब क्या करूँ, मैं तो उनको लेके आ रही थी, पर उन्होंने है ना घर पे बैठे हैं, कहते मेरा हिसाब कर दे। तो फिर यदि आप मुझे अपनी कार दे दो, ड्राइवर दे दो, तो मैं जाके लेकर आ जाती हूँ। तो doctor साहब ने कहा अच्छा ठीक है, चली जाओ। ड्राइवर को बुलाया, बोले ड्राइवर इनको इनके घर ले जाओ। अब पता है उस लेडी ने क्या किया? वो लेडी ड्राइवर को लेके सीधा मार्केट पहुँची। मार्केट में जो बेस्ट ज्वेलरी शॉप थी वहाँ गई। वहाँ उसने अपने लिए सबसे कॉस्टली और सबसे बढ़िया सेट गले का, कान का, हाथ की चूड़ियाँ वगैरह सब खरीद ली। पेमेंट का टाइम आया तो उसने ज्वेलर शॉप के हेड से कहा, देखिए मैं अपना जल्दी जल्दी में आई थी तो अपना क्रेडिट कार्ड लाना भूल गई हूँ। आप ऐसे कीजिए कि ये ड्राइवर है, आप ऐसे कीजिए कि मुझे जाने दीजिए, मैं वहाँ से ला के दे देती हूँ। doctor साहब, मैं doctor साहब की वाइफ़ हूँ, doctor शाह की वाइफ़ हूँ मैं। वो देखिए वो उनकी कार खड़ी है और वो उनका ड्राइवर। तो बाई चांस वो जो ज्वेलर था वो doctor शाह की कार को भी पहचानता था और doctor शाह के ड्राइवर को भी पहचानता था। तो उन्होंने देखा, बोले अरे हाँ ये तो वही लोग हैं। तो उन्होंने कहा मैं जाती हूँ, आपको अभी ड्राइवर के साथ पैसे भिजवा देती हूँ। तो वो ज्वेलरी शॉप का जो हेड था उसने कहा कि इतना बड़ी रकम की ज्वेलरी मैं इनको कैसे पकड़ा दूँ। तो उसने क्या किया, बोला अच्छा ठीक है मैं भी साथ में चलता हूँ। तो उस लेडी ने कहा बिल्कुल ज़रूर चलिए, बहुत अच्छा रहेगा, आप साथ में चलोगे तो फिर कोई टेंशन की बात ही नहीं रह जाएगी। तो वो गए उनके साथ में और जब उस लेडी थोड़ी थोड़ी दूर जाने के बाद में उस लेडी ने कहा मुझे थोड़ा मार्केट में काम है, आप ऐसे करिए ड्राइवर के साथ doctor साहब के पास चले जाइए, उनसे कह दीजिएगा मेरा हिसाब कर दो। <laughs> तो वो आपका हिसाब कर देंगे। अब ड्राइवर भी जाना पहचाना लग रहा था, सब कुछ जाना पहचाना लग रहा था। उन्होंने उस लेडी से कहा अच्छा ठीक है। तो वो बीच में रास्ते में उतर गई। अब doctor साहब के पास ये ज्वेलर ज्वेलरी वाले जो थे वो वहाँ पहुँचे। वहाँ बहुत लंबी लाइन लगी हुई थी, वो भी लाइन में जाके बैठ गए। अच्छा, और ड्राइवर ने आकर doctor साहब से कह दिया कि मैं इनको लेकर आया हूँ। तो doctor साहब को लगा कि ये उसी लेडी के हस्बैंड हैं। तो उन्होंने पूछा वो कहाँ है? बोले वो रास्ते में उतर गई, उन्होंने इनको भेज दिया है आपके लिए। ठीक है। जब उसकी बारी आई तो doctor साहब ने उसको अपने पास बुलाया और बोला आपको क्या परेशानी है? तो उसने कहा मुझे कोई परेशानी नहीं है, मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। तो बोले फिर नहीं वो आपकी वाइफ बता रही थी। बोले हाँ बस आप मेरा हिसाब कर दो। <laughs> देखा, मेरा हिसाब कर दो। यही उस लेडी ने कहा था doctor से कि मेरे हस्बैंड मुझे बार बार कहते हैं मेरा हिसाब कर दो। कितनी कितनी चालाकी से उसने उस doctor को फंसाया और उसमें कहीं ना कहीं हमारी भी तो भूल थी ना कि हम चक्कर में आ गए। तो फ्रेंड्स, आपसे मैं यही कहना चाहूँगी, बार बार हमारे मीडिया में सब जगह हमारे मोबाइल्स पर भी मैसेजेस आते हैं कि हमें बहुत ज़्यादा सावधान रहना चाहिए। कोई इस तरीके से हमारे साथ फ्रॉड करता है तो हमें उस चक्कर में नहीं पड़ना चाहिए। वही मैं आपसे कहूँगी, किसी की भी ब्यूटी को देखकर उस पर आ, कुछ भी अपना न्यौछावर करने के लिए तैयार मत होइए। सोचिए उस doctor को उस ज्वेलरी, जो ज्वेलरी वो लेडी खरीद के लगी थी, उसके पैसे देने पड़े। Duvidha me dono gaye, maaya मिली न राम। <laughs> इसलिए friends, we should be very much careful. इसके साथ ही Radhe Krishna friends, see you soon.